पिरा वाप आए तो हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में स्वाइब का तो यहर आज की वीडियो मस्त होने वाली है पूरा देख लेना हवरना था तो गईस आप चलो आगे बढ़ते हैं तो यार आज आपकी जो वीडियो मैं आपको देखे आने वालों वो है क्रिंज इंटू हंट्रेड जी हां का इसकुछ ऐसे खतरनाक इंडियन एड्स जो इंसानों को पागल करते जा रहे हैं पागल होगी है फिर जब इंडियन एड्स अपनी चरम सीमा पर थे वो लोग हमें सरयाम पागल बनाते रहे क्रिंज फैलाते रहे लोगों के अंदर गुस्सा नफरत पैदा करते रहे लोगों को पागल बनाते रहे तब एक मसीहा सिर्फ एक मसीहा आया उसका नाम था रौनिक शर्मा क्या आपके मसूरों में तकलीफ है क्या आपके टूथपेस में नमक है एक दम इनोने वक्त बदल दिया जिस बहुत बदल दिया जिन्दगी बदल दी नहीं भाई अब मैं इस प्रैनेट पर नहीं रह सकता ना बाई बाई टाटा गुडबाई गया अब क्या होता हूं ऐसे यह सूरज कुसे में लाल नहीं आपका गोला हो जाता है यह कहानी है गर्म सूरज की उसकी गर्मी से परेशान उसके अपनों की यह कहानी है इस गर्म शरीर के थंडे सपनों की एक टोई से नहीं खेल पाया मेरा बच्चा बंगल यान पर बैटके थर्ती पराया यह एलियन बाल देखे इसके लाल मासूम सूरज अपनी गर्मी से अंजाना था आइसक्रिम खाने के लिए दिवाना था सौफटी पकरता तो जल जाती और दूद की कुलफी पिगल जाती घर की चीजों मैं भी गर्मी दिखती रही पेरेंट्स की टेंशन बढ़ती रही पर भई होसला तो रखना था भई बच्चा भी तो अपना था ठंडे को गरम करना बाल्टी के पानी को बॉल करना बहन के बालों को स्ट्रेट करना और कभी-कभी मस्ती में डैर डेविल बनन फेस पे कलन के खेत की मुलतानी मिट्टी, हेड पे बच्चन की दुकान का ठंडा तिल, पीट पे शारुक का कूल कूल पाउडर भी उड़ गया और मुन्ना बरब बीपो का आइडिया भी भाब बन गया माबाप ने क्या-क्या नहीं किया, मंदिर के घंटी, चर्क में फादर बंटी, गुर्दवारे की सीडियां और दरगा की कवालियां, पर सूरच, ज्यों का त्यों रहामिया, बस अब लास रिजॉर्ट है इसकी शादी, शायद इसी से इसकी गर्मी निकल जाएगी, वो कैस लड़की के घर चाय की चुस्की चल रही थी, सूरच मुखी शर्माते होए भजिया तल रही थी, इतने में लड़की के पपा छिलर जी बोले तो चक्रवर्ती साब, रिश्टा पका समझें, हाँ हाँ जरूर, पर हम आपको एन एक बात बताना तो भूली गए चक्रवर्ती जी ने किया साइलेंट मोड, छिलर फैमली के सामने की सूरच की गर्मी डाउनलोड, सुनकर छिलर जी फिर से बोले बस इतनी सी बात बेटा सूरच मुखी, हरी सब का मुँ मिठा कर आओ भाई सूरच मुखी जट से कुलफी ले आई, एक एक करके सब को थमाई बट इस बार सूरच की कुलफी ना पिखल पाई, और ये देख छुटकी चिल्लाई रिष्टा पक्का हो गया, सूरच वाकई चंगा हो गया इस तरह हमारी ठंडी गरम स्टूरी का हैप्पी एंड हो गया तो मतलब की ये एड इसी का था, ओरे भाई, मतलब मेरे को पूरे पांच मिनिट में एक बार भी ऐसे न लगा कि ये एड इसी का होगा, मतलब भी क्या एड बनाया है शांदार, मज़ेदार, मज़े आगए, वाह भाई सब कौन से सस्तेने चेकर करके ये ऐसे एड बनाते है बाई सब मतलब की कुछ भी में कोई एक बार भी समझने है का ये एड हो सकता है एसी का अगर आपको एक बार भी इसमें लगाओ को ये एड हो सकता है एसी का पूरे पांच मिनिट में तो यार आप लेजेंड हो, मतलब मेरा सल्यूट है आपको तोबा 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 थाड़ा मूट खरब कर लिया दातों में सडन हो आपको चाहिए ये वाला टू आपको क्या लगता है ये एड यहीं पर खतम हो जाएगा क्या ये एड भी वो कोलगेट वाला एड है नहीं तो रुको जा रहा सबर गरो अभी तो ये एड स्टार्ट हुआ है अभी तो आप देखना आदे गंटे तक क्या पागल बनाएंगे तो काट एट काश मेरी तुचा भी ऐसी होती तुम्हें चाहिए ये वाला ग्रीम एक मिनिट इन्होंने इस लड़के को ऐसा बना दिया मतलब वाह कुछ भी यहां मतलब एक यह लड़का है इसको इन्होंने लड़के एक तो बना दिया और इसके काले बालों को इनने सफेद कर दिया आ रहे भाई रंग सफेद करना था बाल नहीं करने थे यार बताओ कोई ऐसी क्रीम मत यूज करा करो यार ऐसा ये ही होता है देखो देखा आपने लापरवाई का नतीजा है तेलिविजिन पे धुनली तस्मेरें तो ले आए ये ये वाला टीवी जसमें है परपल रे साउंड और मस्बूत पिक्चर कॉलिटी कम्सोर दीवार आपको चाहिए ये वाला सिमेंट इसमें है 32 में अपे चलो इस सिमेंट में है कम्सोर याददाश्ट आपको चाहिए ये वाला चूरा अबस अपर इसकी तो कमी थी अँने तो क्या अब इसको एड़ को देखके तो इसी पागर हो जाओंगा तब इन लोगों ने चूरा ने भी दिखा दिया अभी चूरा खाओ दिमाग के बते जलाओ वाव वाव मोदीजी वाव आपके देश में क्या चल रहा है ये वाला याद आया थैंके अशा आपके इन्वेस्मेंट्स में आपका पैसे हमारा पैसे हमारा पैसे स्सक्राइब आपका पैसे नहीं ये समझे अफकोर्स आफ अरे तो फिर आगी चलो अब उस बार तो चले ना गेट खोल काई थी बटे इस बार तो सीधा ही अंदर एतम गेट टोड़ एंट्री वाँ खामोश इन सब को दीजिये ये वाला चुईंगा सेंटर फ्रेश सुबाँ पर रखे लगा इन लोगों के लिए तालिया बहुत जादा तालिया मारो के लिए मैंने तो सपने में भी ये नहीं सोचा था कि ये एड सेंटर फ्रूट का हो सकता है मतलब कि यार क्या आप बात करती यार इन लोगोंने शब्द नहीं है मेरे पास बोलें के लिए अफसोस मुकेश बच नहीं सका और वो सिर्फ चौबी साल का था अरे भई ऐसे एड को देख कर बच भी कौन पाएगा इतने खतरना गैट तो बना देते हैं ये लोग हमरा आदर दिमाग तो इधर ही खराब हो जाता है तो फिर समझ लो तो कैस चलो यार वीडियो को मैं इधर ही एंड करता हूँ यार क्योंके आगे मेरे रिक्वास मैं और बनाता तो मेरे दिमाग खराब हो जाता और मेरी mentally condition खराब हो जाती तो यार और आपको एक और ख़बर देनी थी guys क्यार मैं youtube छोड़ रहा हूँ जी हाँ guys मुझसे नहीं हो रही है और आप like नहीं आते subscribe नहीं आते ना आप लोग video share कर दो क्यों कि मेरे कोई video पर 100 से उपर कोई गया ही नहीं यह views नहीं गया है तो guys चलो यार मैं आपको यह खबर देना चाहता था कि आकल रात 12 बजे के बाद से आपको मेरी youtube पर कोई भी video नहीं आएगी guys कर यह last video थी I hope आप लगों अच्छा लगा इस ते मैंने first आपको हसादिया था इस सब को थोड़ा एंटर्टेनिंग फील हो जार बुरा मत मानना क्योंकि अगले साल आओंगा बाप अब यह बजा आएगा ना बिल्ट पेसे एक नया चैनल लेकर और उस चैनल में मैं बहुत अच्छे से content बनाऊंगा गाईज यार क्योंकि अभी देखो मेरे भी ट्वेलत है तो मुझे भी बहुत सी पढ़ाई वड़ेकर नहीं होती है तो चलता हुआ इस अपना खयाल रखना और अच्छे रहना क्योंकि करोना अगले साल तक तो शहता कतम हो जाएगा अगले साल या फिर दूसरे साल दो साल बात तो झाल मुझे भी बहुत वाले साल शौसरे साल शौसरे साल तो साल अभी बिलत है